How to fix Samsung M12 hotspot problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है अपने सैमसंग के डिवाइस में हॉटस्पॉट प्रॉब्लम सॉल्व कैसे कर सकते हैं। ठीक है, अगर आपके डिवाइस में जो है हॉटस्पॉट काम नहीं कर रहा है, किसी भी तरह का प्रॉब्लम हो सकते हैं, कनेक्ट नहीं होते, ठीक है, कुछ भी प्रॉब्लम हो सकते हैं, तो दोस्तों आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। मैं आपको सॉल्यूशन बताऊंगा इसके रिगार्डिंग पर, क्या क्या सॉल्यूशन करना है, क्या क्या सेटिंग आपको करना है, ठीक है, एंड बाद में जाके आपका जो प्रॉब्लम्स रहेगा वो फिक्स हो जाएगा। वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को क्लिक करें, और अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर उसका लिंक मिल जाएगा। चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे जो हॉटस्पॉट का इशू है, ठीक है, जो हॉटस्पॉट का आपको प्रॉब्लम आ रहा है, सबसे पहले दोस्तों आप अपने मोबाइल के इंटरनेट कनेक्टिविटी को चेक कीजिए और अपने जो डिवाइस है दोस्तों यहाँ पे आपको एक बार रिबूट कर देना है। रिबूट करने के बाद दोस्तों आप कनेक्शन पे जाएं, मोबाइल नेटवर्क को स्विच करें फोर जी थ्री जी के बीच में, ठीक है। अगर नेटवर्क का इशू है तो आप यहाँ जनरल मैनेजमेंट पे जाके नेटवर्क सेटिंग को रीसेट कर सकते हो। उसके लिए रीसेट ऑप्शन सेलेक्ट करना है, रीसेट नेटवर्क सेटिंग पर जाए और रीसेट सेटिंग पर दबा के मोबाइल पासवर्ड भर देना है और रीसेट हो जाएगा, ठीक है। तो सिम भी सेलेक्ट कर सकते हैं आप जब रीसेट कर रहे होते हैं। तो सबसे पहले आपको ये सारे सॉल्यूशंस कर देना है, मोबाइल नेटवर्क को स्विच करना है, मोबाइल नेटवर्क सही होना चाहिए। उसके बाद दोस्तों आपको हॉटस्पॉट कैसे फिक्स करना है, तो आप दोस्तों जाइए अपने कनेक्शंस पे एंड मोबाइल हॉटस्पॉट टेथरिंग पर क्लिक करें, मोबाइल हॉटस्पॉट पे जाए, कॉन्फ़िगर में क्लिक करके देखिए आपका क्या क्या सेटिंग्स यहाँ पे किया हुआ है। सिक्योरिटी आपका लगा दीजिए आप, ठीक है। जो भी यहाँ पे बंदे कनेक्ट करने की कोशिश कर रहे हैं उसको आप पासवर्ड शेयर कर दीजिए, वरना नहीं होगा। उसके बाद आप एपी बैंड को यहाँ पे सेंड कीजिए, सेट कीजिए टू पॉइंट फोर गीगाहर्ट्ज़, क्योंकि सभी डिवाइसेस में फाइव गीगाहर्ट्ज़ सपोर्ट नहीं करते। एंड आपका ब्रॉडकास्ट चैनल होना चाहिए ऑटो, ठीक है, और हिडन नेटवर्क नहीं होना चाहिए, प्रोटेक्टेड फ्रेम डिसेबल होना चाहिए, वाईफाई शेयरिंग डिसेबल होना चाहिए, ठीक है। तो सारी चीज़ें यहाँ पर डिसेबल करके आप सेव कर दीजिए। सेव करने के बाद आप जो है हॉटस्पॉट को ऑन कीजिए और शेयर कीजिए, ठीक है, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। और यहाँ पे दोस्तों आप क्यूआर कोड स्कैनिंग भी कर सकते हैं, ठीक है, यहाँ पे क्यूआर कोड भी है, तो अगर क्यूआर कोड सपोर्टेड डिवाइसेस के साथ आप कनेक्ट करने की कोशिश करें तो उस डिवाइस से हॉटस्पॉट को आप कनेक्ट कर सकते हैं, ठीक है, क्यूआर कोड के मदद से। लेकिन दोस्तों अगर इसके बाद, आ, इसके बाद भी अगर आपको प्रॉब्लम आ रहा है, हॉटस्पॉट काम नहीं कर रहा है, तो आप यहाँ पे सॉफ्टवेयर अपडेट करके देखिए। कई बार सॉफ्टवेयर अपडेट करने से हॉटस्पॉट का जो इशू रहते हैं वो फिक्स हो जाते हैं। तो सॉफ्टवेयर अपडेट करके देखिए, प्रॉब्लम आपका सॉल्व हो जाएगा। अगर सॉल्व हो जाता है तो ठीक है, अगर इसके बाद भी आपको प्रॉब्लम आ रहा है तो आपको फैक्ट्री रीसेट करना होगा। उसके लिए आप जनरल मैनेजमेंट पे जा सकते हैं एंड रीसेट पे क्लिक करते हुए फैक्ट्री डेटा रीसेट पर आप क्लिक करें, ठीक है। एंड देन मोबाइल के जो डेटा है उसको रीसेट कर दीजिए। रीसेट करने के बाद दोस्तों आपका सारे जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगा। तो इस तरीके से दोस्तों आपका जो हॉटस्पॉट प्रॉब्लम है आप फिक्स्ड कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.